और हम देखते हैं कि हमारे भारत में प्रमुख रूप से चार ऋतुएँ जो हैं वो होती हैं। पहला ग्रीष्म ऋतु, दूसरा वर्षा ऋतु, तीसरा शरद ऋतु और चौथा है शीत ऋतु। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रीष्म ऋतु की या गर्मी के मौसम की। आ, हमारे भारत में ग्रीष्म ऋतु जो है गर्मी का मौसम लगभग मार्च महीने से शुरू होता है और मार्च से मई के अंत तक ये चलता है गर्मी का जो मौसम है। और वो इसलिए कि हमें मालूम है कि जो कर्क रेखा है वो भारत के लगभग बीचों बीच से होकर गुजर रही है है ना? और ये साढ़े तेईस डिग्री की उत्तरी अक्षांश रेखा जिसे हम कर्क रेखा कह रहे हैं, यहाँ तक सूर्य की जो यात्रा है वो लंबवत पड़ती है, या हम कहें कि सूर्य की जो लंबवत किरणें हैं वो इसी कर्क रेखा तक पड़ती हैं। और ये तिथियों पर भी हमने पहले चर्चा की है कि 21 जून को सूर्य जो है वो कर्क रेखा पर लंबवत होता है। और इसके पहले हम मार्च में क्या देख रहे थे? मार्च में 21 मार्च और 23 सितंबर, ये जो दो तिथियां हैं वो ऐसी हैं जब सूर्य की लंबवत किरणें भूमध्य रेखा पर होती हैं। तो इसमें हम 21 मार्च के बाद जब आगे बढ़ते हैं, 21 जून तक हम देखेंगे और 0 डिग्री से 24 डिग्री अक्षांश के बीच में हम इसकी यात्रा जो है वो इस, इन तीन महीनों में पूरी होनी है। तो हम क्या देखते हैं, 21 मार्च को सूर्य जो है भूमध्य रेखा पर है। इसके बाद ये यात्रा शुरू हो जाती है उत्तरी गोलार्ध की तरफ, जिसे हम कहते हैं ये उत्तरायण हो रहा है, उत्तरी गोलार्ध में चमक रहा है। और उत्तरी गोलार्ध में होगा तो लगभग एक महीने में 21 मार्च से 21 अप्रैल तक ये लगभग 8 डिग्री अक्षांश को पार करेगा। फिर अगले एक महीने में 21 मई तक ये 16 डिग्री अक्षांश को पार करेगा और उसके बाद 21 जून की स्थिति में ये कर्क रेखा के आसपास लगभग जो लंबवत है चमकेगा। तो 21 जून हमें हमारे यहाँ जो है वो क्या हो जाता है, सबसे बड़ा दिन होता है, क्योंकि तब जो है सूर्य की किरणें यहाँ पर एकदम लंबवत पड़ रही होती हैं। तो मार्च से मई के बीच हम देख रहे हैं कि सूर्य की स्थिति जो है वो उत्तरी गोलार्ध में है और 21 जून को ये लंबवत पड़ रहा है, लंबवत किरणें सूर्य की पड़ रही हैं। तो हम देख रहे हैं कि तापमान में क्रमशः मार्च के महीने के बाद से वृद्धि की जो गति है वो देखने को मिलती है। अब इसके बाद मई तक ये तापमान में लगातार वृद्धि होती है। फिर 21 जून की जो स्थिति होती है जब सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होगा, उस उस समय तापमान जो है वो अपने एकदम चरम सीमा पर होता है। और फिर तापमान की अधिकता के कारण हम देखेंगे कि जो थार का मरुस्थल है, थार के मरुस्थल से लेकर पूरे पूर्व में गंगा के गंगा का जो मध्य मैदानी भाग है वहाँ पर कम दाब का क्षेत्र बनने लगता है। कम दाब का इसलिए क्योंकि अभी हमने कहा कि तापमान जो है वो बहुत अधिक होता है।
और मार्च से मई तक की स्थिति में हम देखेंगे कि उत्तर भारत में दिन में गर्म और शुष्क जो हवाएँ हैं, पछुआ, शुष्क पछुआ या पश्चिमी पवनें जो हैं वो चलती हैं, क्योंकि पूरा पश्चिमी जो आपका उत्तर पश्चिम में क्षेत्र जो राजस्थान है, थार का मरुस्थल है, वो एकदम हीटर की भांति जो है वो तपता रहता है, क्योंकि सूर्य की स्थिति जो है वो उत्तरायण की है, कर्क रेखा पर लंबवत है। और इसके कारण यहाँ पर कुछ स्थानीय पवनें जो हैं वो इन गर्मी के महीने में चलने लगती है, लगभग मई के आसपास जब तापमान अपनी चरम पर होता है। और इसे हम पूरे उत्तर भारत में इन चलने वाली गर्म और शुष्क पवनों को लू के नाम से जानते हैं और ये एक स्थानीय हवा या स्थानीय पवन होती है। इसके बाद हम देखेंगे कि ये पौने जो है हमने देखी कि पूरे भारत के उत्तरी क्षेत्र में या उत्तरी मैदान में इसका जो प्रभाव है बहुत अधिक होता है, क्योंकि ये पूरे स्थल भाग से घिरा हुआ क्षेत्र होता है। लेकिन इसके बाद हम कभी-कभी देखेंगे कि यहाँ पर तेज धूल भरी आंधी भी चलती है इन जून के महीने में, तो जिसके कारण तापमान में थोड़ी सी गिरावट आती है। हमें मालूम है ना कि वायुमंडल के ये जो संगठक तत्व होते हैं, चाहे हम गैसों की बात करें या धूल कण की बात करें, तो ये जो है वो तापमान को थोड़ा सा अवशोषित कर लेते हैं। अब हम देखते हैं इस गर्मी के मौसम के अंत तक, इसके जब गर्मी का मौसम ख़त्म होने को आता है तो तब कई जगहों पर बहुत गरज चमक के साथ तेज आंधियाँ चलती हैं और बारिश भी होती है। इस बारिश को भारत के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे कि जो पश्चिम बंगाल है, यहाँ पर इसे काल बैसाखी कहते हैं। काल बैसाखी इसलिए कि ये वैशाख के महीने में आता है। हिंदी के महीनों के नाम आपको पता होने चाहिए। तो ये वैशाख के महीने में आता है और बहुत तेज आंधी तूफान के साथ आता है, इसलिए इसे यहाँ पर काल बैसाखी के नाम से जानते हैं। इसके साथ ही असम में, असम में जो है इसे टी शावर कहा जाता है। और साथ ही साथ कर्नाटक और केरल, जहाँ पर कहवा का उत्पादन होता है इन राज्यों में, तो वहाँ पर कहवा में फूल जो हैं वो बहुत जल्दी आ जाते हैं, इस कारण इसे कॉफ़ी शावर के नाम से जाना जाता है। कहवा उत्पादक क्षेत्रों में कॉफ़ी शावर या फिर चेरी ब्लॉसम भी कहा जाता है। और इसके साथ ही पूरे दक्षिणी राज्यों में हम देखेंगे कि इसमें जो आम के फल होते हैं उसमें उसके पकने के लिए ये वर्षा जो है वो बहुत सहायक होती है, तो इसलिए यहाँ पर इसे आम्र वर्षा के नाम से भी जानते हैं भारत के दक्षिणी राज्यों में।
तो ये हो गए जो ग्रीष्म ऋतु के अंत तक होने वाली बारिश, जिसे हम भारत के अनेक हिस्सों में कई नामों से जानते हैं। ये तो हो गई बात ग्रीष्म ऋतु की। इसके बाद हम चर्चा करते हैं वर्षा ऋतु पर। तो वर्षा ऋतु जो है वो भारत में जून से सितंबर के मध्य का समय होता है और हम अपने न्यूज़ चैनलों में देखते भी होंगे और सुनते भी होंगे और आप समाचार पत्रों में भी पढ़ते होंगे कि लगभग जो एक जून है वो भारत का जो, भारत की जो मुख्य भूमि है उसका दक्षिणतम छोर केरल में इसके आने का समय जो है वो एक जून होता है। और फिर लगभग एक महीने के अंतराल में ये पूरे भारत के सभी राज्यों में फैल जाता है। लेकिन हम ये देखते हैं कि जो वर्षा ऋतु होती है इस समय में हम वायु दाब या पवनों की दिशा में भी जो है अंतर आ जाता है, परिवर्तन हो जाता है। पवन की दिशा भी परिवर्तित हो जाएगी और दाब में भी परिवर्तन हो जाएगा और दाब में परिवर्तन के कारण पवनों की दिशा भी परिवर्तित हो जाएगी। अब इसमें हम देखेंगे कि हवाएँ जो है या हम मानसून की जब बात करते हैं तो हमको पता होना चाहिए या हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि मानसून जो है वो मौसम शब्द से बना है अरब के, और हमने ये सब बातों पे चर्चा की थी कि मौसम के अनुसार या वर्ष में जो हवाएँ मौसम के अनुसार अपनी दिशा बदल देती है उसे हम मानसून कहते हैं। तो इसी आधार पर हम देखते हैं कि जब ग्रीष्म ऋतु के बाद वर्षा ऋतु का समय आता है तो हमारे भारत में कौन सी, हम मानसून कह देने से ऐसा नहीं है कि सभी मानसूनी हवाओं से हमारे भारत में वर्षा होगी। आपको मालूम होना चाहिए कि हमारे भारत में मानसून की दो शाखाएँ दो शाखाएँ होती हैं। पहला दक्षिणी पश्चिमी मानसून और दूसरा जो है वो उत्तर पूर्वी मानसून। तो इसमें से हमारे भारत में दक्षिणी पश्चिमी मानसून से जो है वो वर्षा होती है। और कारण यही है कि अभी हमने कहा ना, पहले तो तापमान में परिवर्तन और तापमान में परिवर्तन होने के कारण दाब की स्थिति में परिवर्तन और उस दाब की जो स्थिति परिवर्तित होती है उसके अनुसार हवाओं की दिशा में भी परिवर्तन हो जाता है। तो पूरे भारत का, भारत की जो मुख्य भूमि होती है वहाँ पर हम देखते हैं कि ग्रीष्म ऋतु में वो पूरा एक हीटर की भांति तपने लगता है, विशेषकर जो राजस्थान का थार का मरुस्थल है। तो पूरे मेन लैंड में या मुख्य भूमि में तापमान अधिक हो जाता है धरातली क्षेत्र में ग्रीष्म ऋतु में। लेकिन अपेक्षाकृत हम देख रहे हैं कि जो महासागरीय क्षेत्र होता है वहाँ पर तापमान जो है वो अपेक्षाकृत कम होता है। तो जब यहाँ पर तापमान कम है तो प्रेशर जो है वो क्या होगा, हाई होगा, उच्च दाब की स्थिति होगी। लेकिन इसके विपरीत धरातली क्षेत्र में या भारत की मुख्य भूमि में अंदर जो है वो तापमान अधिक और दाब जो है वो कम होगा।
तो अब हवाओं की दिशा क्या होगी? High pressure to low pressure. तो ये महासागरीय क्षेत्र से आपके भारत की मुख्य भूमि जहाँ पर निम्न दाब का केंद्र बना होता है, वहाँ पर हवाएँ जो हैं उस दिशा की ओर चलने लगती हैं। तो चूँकि ये हवाएँ जो हैं वो महासागरीय क्षेत्र से आ रही हैं, यहाँ से उत्पन्न हो रही हैं, तो हम क्या देखेंगे कि ये पूरी तरह से वाष्प से भरी होती हैं, नमी से भरी होती हैं और इसके कारण ये हवाएँ, वाष्प भरी हवाएँ जब ऊपर उठकर भारत की मुख्य भूमि में जाती हैं तो वहाँ पर ये भरपूर वर्षा जो है वो करती हैं। और इनकी दिशा आप देख पा रहे होंगे दक्षिण पश्चिम है, तो इसीलिए दक्षिण पश्चिमी मानसून से हमारे भारत में, पूरे भारत में जो है वो वर्षा होती है। पूरे भारत में नहीं, हम कहें कि जो भारत का, भारत की जो 90% वर्षा है, 80 से लगभग 90% जो वर्षा है वो इसी दक्षिण पश्चिमी मानसून से होती है। और जिसे हम रिट्रीट मानसून कहते हैं, लौटता हुआ मानसून, या जब मानसून की दिशा, हवाओं की दिशा फिर से परिवर्तित हो जाएगी और ये दक्षिण पश्चिम से जब उत्तर पूर्व की तरफ हो जाएगी तो इन उत्तर पूर्वी मानसून से जो है वो सिर्फ तमिलनाडु के कोरोमंडल तट पर या तमिलनाडु के जो तटीय क्षेत्र हैं वहाँ पर ही वर्षा जो है वो होती है। तो आइए हम देखते हैं कि ऐसा नहीं है कि दक्षिण पश्चिमी मानसून आ गया मतलब भारत में पूरी तरह से वर्षा होगी। तो इस मानसूनी हवाओं से वर्षा होने के क्या कारण होते हैं, आ, कैसी स्थितियाँ बनेंगी जिसके कारण मानसून जो है वो और स्ट्रांग होगा या वीक होगा, इसके कारणों पर हम थोड़ी सी विस्तृत चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहला रीज़न या कारण जो होता है मानसून के आने का, हम देखते हैं कि लगभग मई से जून में हम फिर से बात कर लेते हैं, भारत की मुख्य भूमि में टेम्परेचर हाई प्रेशर लो, मतलब तापमान उच्च और दाब की स्थिति निम्न होती है। और इस जलीय क्षेत्र में, महासागरीय क्षेत्र में हम देखते हैं कि यहाँ पर तापमान अपेक्षाकृत मेनलैंड की अपेक्षा यहाँ पर तापमान कम और प्रेशर हाई, तो वहाँ प्रेशर लो और यहाँ प्रेशर हाई, तो हवाएँ जो हैं वो इस महासागरीय क्षेत्र से स्थलीय भाग की तरफ, निम्न दाब के केंद्र की तरफ हवाएँ जो है वो चलने लगती हैं। और विशेषकर हम देखेंगे कि पूरा उत्तर का मैदानी क्षेत्र, गंगा का जो मध्य मैदानी भाग है और साथ ही जो राजस्थान का मरुस्थलीय क्षेत्र है, वहाँ पर और ज़्यादा लो प्रेशर की स्थिति जो है वो बन जाती है। इसके अलावा हम देखेंगे कि भारत के अलावा जो बांग्लादेश है, म्यांमार है, आपका पाकिस्तान का पेशावर है, यहाँ पर भी टेम्परेचर हाई और प्रेशर लो की स्थिति बनती है और पूरा समूचा उत्तरी मैदानी क्षेत्र जो है वो एक लो प्रेशर का केंद्र बन जाता है।
पहला कारण ये है। लेकिन इससे ही बात नहीं बनती कि भारत में एक छोटा सा लो प्रेशर का या एक छोटा एरिया जो है वो निम्न दाब का केंद्र बन गया और मानसूनी हवाएँ गई और वहाँ पर उन्होंने वर्षा कर दी, इससे बात नहीं बनती। ये जो लो प्रेशर का जो सेंटर केंद्र होता है वो जितना ज़्यादा इंटेंसिव होगा, जितना ज़्यादा गहन होगा, मानसून का स्ट्रांग होना इसी पर डिपेंड करता है। तो अब आगे हम चर्चा करते हैं कि आ, कौन सी और बातें होती हैं जो इस लो प्रेशर के केंद्र को, निम्न दाब के केंद्र को और ज़्यादा गहनता जो है प्रदान करती हैं। तो पहला तो ये हो गया। अब दूसरी चीज़ हम देखते हैं, आप आ जाइए अफ्रीका, और अफ्रीका के पूर्वी, दक्षिण पूर्वी क्षेत्र में एक छोटा आइलैंड है मेडागास्कर। ये जो मेडागास्कर का क्षेत्र है, इसके पूर्वी क्षेत्र में हम देखते हैं कि इसी समय पे हाई प्रेशर का केंद्र जो है वो ये बन जाता है। अब भाई बाकी सब जगह लो प्रेशर, यहाँ पर हाई प्रेशर क्यों बनेगा या इतना ज़्यादा इंटेंसिव क्यों होगा यहाँ पर मेडागास्कर का हाई प्रेशर है? तो बच्चों ये बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि आपने इसके पहले भारत का जो प्राकृतिक स्वरूप पढ़ा था और हमने उसमें प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी देखी, जिसमें हमने भारत या पूरे विश्व का अलग-अलग भूमियों में विभाजन देखा था। तो ये वही क्षेत्र है, या बहुत अच्छे से आप इसको पिक्चराइज कर पा कर पाएंगे या समझ पाएंगे। जो आप अफ्रीका का एकदम दक्षिण पूर्वी छोर देख रहे हैं, उसका जो अंदर धंसा हुआ <laughs> भाग है और मेडागास्कर आइलैंड, ये दोनों को आप देखिए, ये ठीक उसी प्रकार से फिट हो जाएंगे जैसे आपने एक कागज के दो टुकड़े कर दिए और उन दो टुकड़ों को जब आप फिर से सेट करते हैं, जो फटा हुआ कागज है जैसे एक दूसरे से सेट हो जाएगा, ठीक उसी प्रकार का, ठीक उसी प्रकार से ये अफ्रीका का जो दक्षिण पूर्वी क्षेत्र है और मेडागास्कर एक दूसरे से आपस में सेट हो जाते हैं। तो चलिए आगे हम चर्चा करते हैं कि यहाँ पर हाई प्रेशर क्यों बनता है। तो सबसे पहला कारण ये होता है कि जो निम्न दाब क्षेत्र है, ITCZ का जो बेल्ट है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन, अंतरा उष्ण कटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र, ये जो बेल्ट है ये चूंकि उत्तर में खिसक गया, मतलब लगभग कर्क रेखा के आसपास ये बेल्ट चला गया, तो जब सूर्य की स्थिति जो है वो उत्तरी गोलार्ध में है तो ये स्वाभाविक है कि दक्षिणी गोलार्ध में जो है ठंड का मौसम होगा, और मतलब तापमान जो है वो कम होगा, और तापमान कम है तो हाई प्रेशर की स्थिति बनेगी। इसके साथ ही साथ इस मेडागास्कर के दक्षिण में हम देखते हैं अंटार्कटिका महाद्वीप है, एक ध्रुवीय क्षेत्र है, और वहाँ पर चलने वाली जो ठंडी धाराएं हैं वो इस हाई प्रेशर को, उच्च दाब को और ज़्यादा सघन बना देती हैं।
तो जब इस क्षेत्र में उच्च दाब का क्षेत्र बन जाता है तो ये उच्च दाब के क्षेत्र से उठने वाली जो हवाएँ हैं, ये भारतीय भारत की ओर जाने वाली जो दक्षिण पश्चिमी मानसूनी हवाएँ हैं, उनको पीछे से हम कहें कि एक प्रकार से धक्का देती हैं या पुश करती हैं कि तुम और आगे बढ़ो, हम भी तुम्हारे पीछे आ रहे हैं। तो ये और ज़्यादा पुश किया जाता है इन मानसूनी हवाओं को और ये बहुत स्पीड से आपके उस लो प्रेशर केंद्र की तरफ बढ़ती हैं। इस पे थोड़ा और आगे, ये तो दूसरा रीज़न देख लिया हमने। पहला रीज़न जो देखा था, कारण जो देखा था कि भाई भारत की उत्तरी भूमि में, भूखंड वाली भूमि में जो है वो लो प्रेशर और महासागरी जलीय क्षेत्र जो है वहाँ पर हाई प्रेशर की स्थिति बनी थी। तो इसके पहले मैं आपको ये बता दूँ कि हाई प्रेशर और लो प्रेशर की स्थिति बनी क्यों थी। हमने देखा तापमान में डिफरेंस, और अभी मैंने एक जो चर्चा की थी, एक टर्म्स मैंने यूज़ किया I T C Z. तो बच्चों इसको पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूं। ये जो I T C Z का बेल्ट होता है या इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन जो होता है, ये ऐसे सामान्य रूप में आपके भूमध्य रेखा के पास स्थित होता है। और भूमध्य रेखा के पास स्थित होता है क्योंकि यहाँ पर वर्ष भर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं और निम्न दाब का क्षेत्र होता है। और इस निम्न दाब के क्षेत्र से जो भी हमने बात की थी ना, ऊपरी वायुमंडलीय परिसंचरण, और उसमें हमने क्या देखा था कि इस निम्न दाब के क्षेत्र से ऊपर उठी हुई जो हवाएं हैं वो उत्तरी गोलार्ध में अपने दाहिने मुड़कर उपोष्ण उच्च दाब की पेटी की तरफ और दक्षिणी गोलार्ध में अपने बाईं दिशा में मुड़कर उपोष्ण उच्च दाब की पेटी के पास नीचे की तरफ मुड़, मुड़ जाती हैं और इसी हाई प्रेशर बेल्ट में ये नीचे की तरफ उतरती हैं। तो यहाँ पर उतरने से हम क्या देख रहे हैं, उतरी और उसके बाद फिर आ, ये एक सरफेस विंड बनकर, धरातली हवा बनकर ये फिर से भूमध्य रेखा की तरफ चलने लगती है। तो जो उत्तर में आ रही हैं वो उत्तर पूर्वी व्यापारिक हवाएं और दक्षिण की तरफ से हमने देखा था दक्षिण पूर्वी व्यापारिक हवाएं। तो ये इन दोनों हवाओं का क्या होता है, यहाँ पर अभिसरण होता है। अभिसरण मतलब दो हवाएं जो है वो आमने सामने आती हैं, एक विपरीत दिशा से एक दूसरे के आमने सामने आकर मिल रही हैं। तो यही स्थिति होती है उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में। ये दोनों ही ओर से व्यापारिक हवाएं एक दूसरे के आमने सामने आती हैं और दोनों में कन्वर्जेंस होता है, इसलिए हम इसे इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन कहते हैं। और ये जोन या बेल्ट जो है वो उन क्षेत्रों में बनेगा जहां पर भी लो प्रेशर का केंद्र होगा। यह एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा इंटेंसिव निम्न दाब का केंद्र होता है।
लेकिन हमें मालूम है कि सूर्य की स्थिति तो हमेशा इस इक्वेटर पर होती नहीं है, ये दिशा जो है वो बदलती रहती है। मतलब आ, कुछ दिन ये भूमध्य रेखा, उसके बाद आ, कर्क रेखा और मकर रेखा तक इसकी यात्रा होती है। तो आपको ये ध्यान देना होगा कि जब सूर्य की स्थिति कर्क रेखा पर लंबवत होती है तो ये जो निम्न दाब केंद्र होता है ये 21 मार्च से 21 जून के बीच में क्रमशः आगे उत्तर की तरफ बढ़ता हुआ उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा तक चला जाता है। मतलब जब 21 जून की स्थिति होगी तो नेचुरली है कि ये जो I T C Z का बेल्ट होता है, निम्न दाब का ये जो केंद्र होता है, ये आपके कर्क रेखा पर स्थित हो जाएगा। और ठीक इसके विपरीत स्थिति जो है, जब ये फिर से भूमध्य रेखा पर आएगा और भूमध्य रेखा के बाद ये जब वापस ये मकर रेखा पर नीचे दक्षिणी गोलार्ध की तरफ इसकी यात्रा होती है तो ये फिर से 23 सितंबर से लेकर 22 जून तक की 21 से 22 जून की स्थिति में ये जो I T C Z का जो बेल्ट है ये आपके आ, उसका अनुसरण करती हुई, सूर्य की लंबवत किरणों का अनुसरण करती हुई ये पेटी जो है वो क्रमशः इन तीन महीनों में नीचे की तरफ आती हुई ये मकर रेखा के लंबवत हो जाती है। तो I T C Z की जो पेटी है, ये जो बेल्ट है, ये स्थिर नहीं होती है, ये खिसकती रहती है। और किसके कारण खिसकती है? तो जहां पर भी सूर्य की किरणें लंबवत होगी, सूर्य की उत्तरायण और दक्षिणायन की स्थिति के अनुसार ये जो I T C Z का बेल्ट है ये उत्तर और दक्षिण की तरफ मूव करता है या स्थानांतरित हो जाता है। तो ठीक अभी हमने जब बात की थी कि स्थल क्षेत्र में अधिक तापमान और जलीय क्षेत्र में कम तापमान, तो अब इसका जो तीसरा फैक्टर, पहला तो हमने देख लिया ताप और दाब में डिफरेंस, अब ये ताप और दाब में डिफरेंस और क्यों अधिक हो जाता है, ये दूसरा फैक्टर हमने देखा। मेडागास्कर आइलैंड के पूर्वी क्षेत्र में और ज़्यादा हाई प्रेशर का बनना, उच्च दाब का बनना। इसमें तीसरा जो चीज़ है वो यही है I T C Z. हम देख रहे हैं तो ऐसे ही गर्मियों के मौसम में स्थल भाग ज़्यादा गर्म होगा, लेकिन जब सूर्य की जो स्थिति है या ये निम्न दाब केंद्र जो है ये सूर्य की लंबवत किरणों के प्रभाव से हम देख रहे हैं कि कर्क रेखा पर जब स्थित होता है तो यहाँ पर ये जो लो प्रेशर बेल्ट है वो और ज़्यादा सघन हो जाता है, गहन हो जाता है, जिसके कारण इस पूरे उच्च दाब के क्षेत्र में जो हवाएं, चाहे वो मेडागास्कर आइलैंड के ईस्टर्न पार्ट में हो या फिर आपके हिंद महासागरीय क्षेत्र में हो, यहाँ का जो हाई प्रेशर बेल्ट का की जो हवा है वो आपके क्रमशः इसी निम्न दाब की केंद्र की तरफ जो है वो और ज़्यादा खींचा चला जाता है। हम देख रहे हैं ना, पहले ये एक ही था, फिर सघन हो गया, अब ये दो और तीन के राउंड में हमको दिख रहा है निम्न दाब केंद्र, मतलब लगातार ये बढ़ता जा रहा है। तो ये तीन फैक्टर हो गए। इसमें एक और चौथा फैक्टर जो इसको प्रभावित करता है वो हम देखेंगे तिब्बत का पठार। तिब्बत के पठार की भी अपनी एक अहम भूमिका होती है भारत के मानसून को और ज़्यादा तीव्र गति उसमें लाने के लिए, उसको प्रभावित करने के लिए। वो ऐसे कि जब सूर्य की स्थिति उत्तरायण की हो रही है, मतलब सूर्य जो है वो कर्क रेखा पर लंबवत चमकता है, तो हम देखेंगे ये तिब्बत का पठार, ये लो प्रेशर जो एरिया है वो उत्तर की तरफ और बढ़ गया, और इसके उत्तर की तरफ और बढ़ने से चूँकि ये तिब्बत का पठार जो है वो भी एकदम गर्म तवे की भांति तपता रहता है, और साथ ही साथ ये लो प्रेशर बेल्ट जो है वो और अपनी तरफ खींचता है इसे। और हम ये देख रहे हैं कि जो तिब्बत के पठार का निर्माण है वो वॉल्केनिक एरप्शन या ज्वालामुखी के कारण हुआ है, जिसके कारण ये टेम्परेचर को और ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेता है, अवशोषित कर लेता है। तो लगभग हिमालय की ऊंचाई के जितना ऊंचा ये जो पठार है ये भी हीटर की भांति तपता है, और यहाँ पर भी एक निम्न दाब का केंद्र, क्योंकि ताप जो है, तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ गया, इसलिए प्रेशर की स्थिति जो है वो बहुत ज़्यादा लो हो गई। तो चौथा कारण ये होता है मानसून को जो और ज़्यादा स्ट्रांग बनाता है वो ये है तिब्बत के पठार का एकदम तप्त और गर्म होना। और ये गर्म और तप्त जो हीटर की भांति काम कर रहा है तिब्बत का पठार, ये यहाँ पर पूरे उत्तर भारत के मैदानी क्षेत्र में जो लो प्रेशर का एक केंद्र बना है उसको और ज़्यादा गहन बना देता है। इसके साथ ही साथ हम देखेंगे पूर्वा जेट की भी एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। पूर्वा जेट कैसे? ये हम उपोष्ण पछुआ जेट की बात की थी हमने, जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस हमने इसके पहले पढ़ा था, और जो जेट धाराएं उष्णकटिबंध के ऊपर उत्पन्न होती हैं और पूर्व दिशा से उत्पन्न हो रही है, उसे हम उष्णकटिबंधीय पूर्वा जेट कह रहे हैं। तो ये वही सरफेस से ठीक ऊपर, सरफेस के नीचे हम देख रहे हैं कि मानसूनी हवाएं प्रवाहित हो रही हैं, और ठीक उसके ऊपर की तरफ जो ये पूर्वा जेट प्रवाहित होता है, ये लगभग भारत के दक्षिणी भाग से जब होकर गुजरता है तो ये पूर्वा जेट जो है ये इसको और ज़्यादा पुश करता है और <laughs> मानसूनी हवाओं को कहता है कि भाई आप बहुत तीव्र गति से भारत के इस मेन लैंड में पहुंचिए और वहाँ पर बहुत अच्छी खासी बारिश कराइए, क्योंकि ये जैसे मेडागास्कर का हाई प्रेशर लैंड इसको पुश करता है, ठीक उसी प्रकार ये पूर्वा जेट भी यहाँ पर आके और हाई प्रेशर बनाकर इसे ऊपर की तरफ उठने के लिए और ज़्यादा दबाव बनाती है, धक्का देती है, प्रेशर देती है।
और इस तरह से इसके पुश करने के कारण ये जो मानसून है वो और तेज गति से भारत में प्रवेश करता है और बहुत अच्छी जो है वो बारिश कराता है। बच्चों, इसके साथ एक छोटी सी चीज़ जो है वो आपको और ध्यान में रखनी है कि जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा, जितना ज़्यादा राजस्थान का मरुस्थली क्षेत्र, थार का मरुस्थल तपेगा, हाँ, उतना ज़्यादा जो है वो क्या होगा, लो प्रेशर जो है वो सघन होगा। ये तो हमने देखा ही। हमें मालूम है कि सबसे ज़्यादा एल्बिडो जो है, एल्बिडो मतलब सूर्य का प्रकाश हम तक पहुंचा और इस सूर्य के प्रकाश की मात्रा को बिना अवशोषित किए जब ये किसी तत्व, वस्तु या पदार्थ के द्वारा वापस वायुमंडल में लौटा दिया जाता है तो हम इसे अल्बिडो कहते हैं। और अल्बिडो जो है वो लगभग सरफेस जो प्लेन होती है और वाइट होती है, सफ़ेद लगभग होती है हल्के रंग की, वहाँ पर उसका अल्बिडो जो है वो सबसे ज़्यादा होता है। तो हम यदि बात करें तो बर्फ़ का अल्बिडो है वो वो सबसे ज़्यादा होता है। और इसी क्रम में हिमालय पर्वत श्रेणी भी अपनी एक अहम भूमिका निभाता है कि जितना टेम्परेचर इसके बर्फ आच्छादित जो क्षेत्र है वहाँ पर पड़ता है और ये हिमाच्छादित क्षेत्र जो है वो उस सूर्य के प्रकाश को बिना अवशोषित किए वापस एटमॉस्फेयर में लौटा देते हैं। तो तापमान और ज़्यादा उतना बढ़ेगा, जितना तापमान और बढ़ेगा उतना प्रेशर लो होगा और जितना लो प्रेशर होगा वो हाई प्रेशर से अपनी तरफ हवाओं को खींचेगा, बोलेगा कि भाई जल्दी आइए और बारिश कराइए। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं वो मिलकर हमारे भारत के मानसून को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। तो बच्चों, हमने देखा कि भारत के मानसून को जो प्रभावित करने वाले कारक थे वो तो वो एक अलग फैक्टर, और इसके साथ ही साथ जो कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं, जो परिस्थितियां बनती हैं जो हमारे भारत को और ज़्यादा स्ट्रांग बनाती हैं और ज़्यादा बारिश, ज़्यादा मात्रा में बारिश होने की संभावना रहती है, हाँ, उस पर हमने अभी विस्तृत चर्चा की। तो यदि आपसे प्रश्न आए कि भारत में मानसून, मानसूनी वर्षा कैसे होती है, तो आपका उत्तर सिर्फ इतना नहीं होना चाहिए कि मेनलैंड में लो प्रेशर और जो आपके महासागरीय क्षेत्र में है वहाँ पर हाई प्रेशर, इतने से ही वर्षा नहीं होगी। अभी हमने जो विस्तृत चर्चा की कि इसके साथ इतने सारे जो फैक्टर्स हैं, इतने सा, सारे जो रीजंस हैं, ये आ, इस लो प्रेशर को जितना ज़्यादा गहन बनाएंगे उतनी ही अधिक मात्रा में मानसून जो है वो अच्छी वर्षा करा पाएगा। तो ये सारे फैक्टर्स मिलकर एक साथ मानसून को स्ट्रांग बनाते हैं।
अब हम देखते हैं कि ये मानसून, मानसूनी हवाएँ जो हैं, दक्षिणी पश्चिमी मानसून की हम बात कर रहे हैं, तो हम दक्षिणी पश्चिमी मानसून की भी दो शाखाएँ होती हैं। पहली बात तो ये कि ये मानसूनी हवाएँ जो हैं वो पूरे भारत में एक साथ एक ही तिथि को नहीं पहुंचती, ये अलग-अलग तिथियों में भारत के अलग-अलग हिस्सों में पहुंचती हैं। जिसमें अभी हमने कहा था ना कि 1 जून को केरल में, लगभग 7 जून के आसपास मुंबई में और हमारे छत्तीसगढ़ में 15 जून के आसपास ये हवाएँ जो है वो पहुंचती हैं। लेकिन ये बिल्कुल ये तिथियां जो हैं वो अनिश्चित हैं, मतलब कभी हफ्ते दिन पहले भी पहुंच जाता है तो कभी 15 से महीने दिन की भी देरी जो है वो मानसून के पहुंचने में हो सकती है। और इन सब के पीछे यही कारण है जो अभी हमने आ, बात की थी, ये सारे फैक्टर्स मिलकर ये मानसून के आने पर जो है वो प्रभाव डालते हैं। तो इसमें हम देखते हैं जिस भी तिथि पर ये मानसून, मानसूनी हवाएं भारतवर्ष में प्रवेश करें, लेकिन इसकी दो मुख्य शाखाएं होती हैं। क्योंकि हम देख रहे हैं भारत के, भारत का जो दक्षिणी हिस्सा है, जो प्रायद्वीपीय संज्ञा जिसे प्रदान करता है, जिसमें हम दक्षिणतम छोर बिल्कुल नुकीला घुसा हुआ है हिंद महासागर में, और इस कारण से हिंद महासागर से जो मानसूनी हवाएं ऊपर की तरफ, उत्तर की तरफ उठती हैं, ये इसी प्रायद्वीपीय स्थिति के कारण जो है वो दो भागों में बढ़ जाती हैं। एक जो है वो पश्चिम में चली जाती है, जिसे अरब सागरीय मानसूनी शाखा कहते हैं, और दूसरी जो है वो पूर्व की तरफ चली जाती है, और पूर्व में हमारी बंगाल की खाड़ी है और इसे बंगाल की खाड़ी वाली मानसूनी शाखा कहा जाता है। तो हम इन दोनों ही शाखाओं पर एक-एक करके चर्चा कर लेते हैं। पहला अरब सागरीय शाखा। आ, मानसून की ये शाखा जो है वो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर बहती है। हमें तो पता ही है कि आ, भारत में जो भी मानसून हो रही, मानसूनी वर्षा हो रही है वो दक्षिणी पश्चिमी मानसून से लगभग 90% जो है वो होती है। और ये शाखा जो है वो सबसे पहले केरल में प्रवेश करती है, इसके बाद कर्नाटक, फिर महाराष्ट्र, फिर इसके बाद तमिलनाडु और छत्तीसगढ़ में वर्षा कराती है। इसमें भी हमें ध्यान देने योग्य बात यह है कि केरल में जैसे ही ये पश्चिमी घाट की स्थिति है भारत के पश्चिम में, तो पहले सबसे पहले ये पश्चिमी घाट में वर्षा कराती है, भरपूर वर्षा, लेकिन पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढाल पर। और जैसे ही ये पूर्वी ढाल की तरफ ये हवाएं जो हैं वो उतरती हैं तो बहुत कम वर्षा, क्योंकि चूंकि जितनी भी आर्द्रता है वो इसके पश्चिमी छोर पर उतार लेती है, इसलिए उसके पूर्वी छोर पर बहुत कम वर्षा जो है वो हो पाती है और इसीलिए हम उसके पश्चिमी घाट के पूर्वी छोर को वृष्टि छाया प्रदेश के नाम से भी जानते हैं।
इसके बाद हम देखते हैं मुंबई में जून से सितंबर तक लगभग 200 सेंटीमीटर की वर्षा हो जाती है और कारण यही है कि पश्चिमी घाट का पश्चिमी और पूर्वी ढाल वाला आ, बात, मतलब पश्चिम में मुंबई में 200 सेंटीमीटर वर्षा हो रही है, लेकिन जैसे ही ये पुणे में पहुंचती है तो वहाँ पर लगभग 50 सेंटीमीटर ही वर्षा होती है, क्योंकि मुंबई जो है ये इस पश्चिमी घाट के पश्चिमी छोर पर स्थित है और पश्चिमी घाट के पूर्वी ढाल पर पुणे स्थित है। तो चूंकि जितनी आर्द्रता है वो पूरी तरह से यहाँ पर निकाल चुकी होती है और जैसे ही ये पूर्वी ढाल पर उतरती है तो संपीड़न के कारण, उतरने के कारण शुष्क हो जाती है और गर्म हो जाती है, जिसके कारण वहाँ पर बची खुची हुई जो नमी होती है उसे ही वो अब उसके उस पूर्वी ढाल पर उतार आ, मतलब निकालती है। इसके बाद हम देखते हैं इसकी एक जो दूसरी शाखा है ये नर्मदा की घाटी से अंदर की तरफ प्रवेश करती है और यहाँ से प्रवेश करके उत्तर के मैदानी हिस्से में जैसे ही उसको पार करती हुई छोटा नागपुर के पठार के पास ये बंगाल की खाड़ी वाली शाखा से मिल जाती है तो वहाँ पर ये भरपूर वर्षा करती है। और इसी ब्रांच का या इसी शाखा का एक भाग जो है ये कठियावाड़ और कच्छ की रन की ओर जो है वो राजस्थान के थार मरुस्थल की ओर जो है अंदर की तरफ प्रवेश करता है। और जैसे ही हम देख रहे हैं कि अंदर की तरफ प्रवेश करता है, एक तो पहली बात इस कठियावाड़ तट से या सौराष्ट्र तट से मानसूनी मानसून की जो शाखा अंदर की तरफ प्रवेश की हुई है, जब ये उत्तर हिमालय की तरफ बढ़ती है तो चूंकि अरावली पर्वत श्रेणी जो है वो इसके समानांतर पड़ती है और ये कोई अवरोध जो है वो इस पे नहीं ला पाती, जिसके कारण इसका राजस्थान का जो पश्चिमी क्षेत्र है वो पूरा थार का विशाल मरुस्थल है और पूर्वी क्षेत्र में जैसे ही ये आगे बढ़ती है तो वहाँ पर हिमालयन राज्यों में ये वर्षा करा पाती है। और यहीं पर हमने अभी बात की कि ये बंगाल की खाड़ी वाली शाखा से मिलती है। बंगाल की खाड़ी वाली शाखा से जैसे ही मिलती है तो इसके उत्तर पूर्वी के जो राज्य हैं वहाँ पर वर्षा कराती जाएगी, लेकिन जैसे ही ये राजस्थान का जो पश्चिमी छोर है वहाँ पर आते आते वर्षा की मात्रा जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। और इसी कारण हम देखते हैं कि राजस्थान का जो पश्चिमी क्षेत्र होता है वहाँ पर लगभग 20 सेंटीमीटर या उससे भी कम वर्षा हो पाती है। और इसी शाखा का जो उत्तरी भाग है या उत्तरी जो हिस्सा है ये गुजरात राजस्थान होते हुए हिमालय क्षेत्र पर पहुंच जाता है, लेकिन यहाँ पहुंचते पहुंचते इसमें आर्द्रता या नमी बहुत कम रह जाती है, तो यहाँ पर वर्षा की मात्रा ये पूरा क्षेत्र जो है वो बहुत कम मात्रा में प्राप्त करता है।
अब दक्षिण पश्चिम मानसून की जो दूसरी शाखा है, बंगाल की खाड़ी वाली शाखा, इस पर हम चर्चा कर लें। तो बंगाल की खाड़ी से जो मानसूनी हवाएँ ऊपर की तरफ उठती हैं तो हम देखते हैं कि सबसे पहले जो मेघालय है वहाँ पर स्थित गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियाँ हैं, ये एक कीपनुमा आकृति में यहाँ पर फैली हुई हैं और ये यहाँ से उठी, बंगाल की खाड़ी से जो उठी हवाएँ हैं उन पर एक अवरोध का काम करती हैं। और इसी अवरोध के कारण हम देखेंगे कि सिर्फ भारत में ही नहीं, विश्व की सर्वाधिक वर्षा जो है वो यही पहाड़ियाँ जो है वो प्राप्त करती हैं। या मैं कहूँ कि इस खासी पहाड़ी में स्थित जो मासिनराम नाम का स्थान है वहीं पर सबसे अधिक वर्षा जो है वो आ, होती है। इसके बाद आ, ये शाखा जो है बंगाल की खाड़ी वाली ये शाखा जो है पहले तो म्यांमार तट से टकराती है, म्यांमार तट की ओर बढ़ेगी और म्यांमार में अराकान योमा पर्वत वहाँ पर टकराएगी, वहाँ पर पहाड़ी से टकराकर वहाँ पर भी भरपूर वर्षा होती है और इसके भी पश्चिमी ढाल पर, इस अराकान योमा पर्वत के पश्चिमी ढाल पर ही जो है वो सर्वाधिक वर्षा करेगी। और दूसरी शाखा जो हमने कहा कि असम की ओर बढ़ती हुई वहाँ पर गारो खासी जयंतिया की पहाड़ियों में वर्षा करती है। इसके बाद आ, हम देखेंगे कि ये जो हवाएँ हैं ये हिमालय और अराकान योमा पर्वत जो है इसकी स्थिति के कारण ये पश्चिम की तरफ, पूर्व से पश्चिम की तरफ ये हवाएँ जो हैं वो मुड़ जाती हैं और यहाँ से इन पर्वत श्रेणियों के स्थिति के कारण जैसे ये पश्चिम की तरफ मुड़ती हैं और पूर्व से पश्चिम की तरफ आगे बढ़ती हैं तो हम देखेंगे कि पश्चिम में स्थित जो स्थान है, कि जो क्षेत्र हैं, शहर हैं, वहाँ पर वर्षा की मात्रा जो है वो क्रमशः कम होती जाती है, क्योंकि सर्वाधिक वर्षा इन क्षेत्रों में हो जाती है और जैसे जैसे ये हवाएँ आगे की तरफ बढ़ती हैं तो उनमें आर्द्रता या वाष्प की कमी होती जाती है और उतनी ही कम वर्षा जो है वो आगे वाले क्षेत्र जो है प्राप्त करते हैं। और इसे आप यहाँ पर जो वर्षा का वितरण दिया हुआ है इस मानचित्र से बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि जैसे जैसे ये आगे बढ़ती है तो हम ले लें गुवाहाटी हो गया या पटना, फिर आगे बढ़ें तो इलाहाबाद, फिर भरतपुर और फिर जैसलमेर। जैसे ही हम पश्चिमी क्षेत्र की तरफ आगे बढ़ रहे हैं तो यहाँ पर होने वाली जो वर्षा की मात्रा है इससे आप बहुत अच्छी तरह से समझ पा रहे होंगे कि वर्षा की मात्रा किस दर से कम होती जाती है। तो ये हो गई मानसून की प्रक्रिया। हमने बहुत अच्छी तरह से समझ लिया कि मानसून, मानसूनी हवाओं से वर्षा कैसे होती है, इसकी आ, कौन सी शाखाएँ होती हैं और ये शाखाएँ कहाँ-कहाँ पर वर्षा करती हैं।
और ये बात हो गई वर्षा ऋतु की, जिसे हम दक्षिण पश्चिमी मानसून के संदर्भ में हमने बात की। इसके बाद हम जो भारत में मौसम कह रहे थे, तो पहले हमने देखा था ग्रीष्म ऋतु, इसके बाद हम देखते हैं वर्षा ऋतु। वर्षा ऋतु के बाद अब बात करते हैं शरद ऋतु पर। शरद ऋतु या हम इसे ही मानसून का रिटर्निंग टाइम कह सकते हैं, या मानसून के लौटने का या वापसी का समय कह सकते हैं। और वो इसलिए कि हम देख रहे हैं शरद ऋतु के बाद, ग्रीष्मकाल के बाद टेम्परेचर कम होने लगा, क्योंकि सूर्य की स्थिति जो है वो दक्षिणायन की होने लगी, वो मकर रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा की तरफ आगे बढ़ने लगा, तापमान कम होने लगा। तापमान कम होने से दाब में भी जो है वो परिवर्तन देखने को मिलेगा। और दाब में इस परिवर्तन का कारण होगा कि इन हवाओं, जिसे हम मानसून हवाएं कह रहे हैं, इस मानसूनी हवाओं की दिशा में भी जो है वो परिवर्तन हो जाएगा। अब हम क्या देखेंगे, पहले हमने देखा था कि सूर्य जो है वो उत्तरायण था, तब पूरे उत्तरी गोलार्ध में या हमारे भारत के पूरे स्थलीय भूभाग में हमने देखा कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर था, क्योंकि वहाँ पर सूर्य की किरणें जो हैं वो लंबवत पड़ रही थी, लेकिन उसकी अपेक्षा जो महासागरीय क्षेत्र थे वहाँ पर तापमान कम था। तो उच्च तापमान, वहाँ पर प्रेशर लो, और जो निम्न तापमान है वहाँ पर उच्च दाब की स्थिति थी। लेकिन अब चूंकि सूर्य की स्थिति दक्षिणायन हो चली है, या हम कहें कि 23 सितंबर के बाद की स्थिति है जब वो मकर रेखा की तरफ आगे बढ़ता है, तो हम ये देखेंगे कि धीरे-धीरे जो है वो उत्तरी भारत के पूरे हिस्से या भारत का, भारत की जो मुख्य भूमि होती है वहाँ पर अब तापमान जो है वो कम होने लगता है, लेकिन इसकी अपेक्षा जो जलीय हिस्से होते हैं वहाँ पर तापमान जो है वो उसकी अपेक्षा थोड़ा अधिक होता है। तो मुख्य भूमि में निम्न तापमान और उच्च दाब की स्थिति, और जितने महासागरीय क्षेत्र हैं या जलीय हिस्से हैं वहाँ पर उच्च तापमान और निम्न दाब की स्थिति बनती है। तो अब हवाओं की दिशा में ठीक इसके विपरीत परिवर्तन अब देख रहे हैं, जो पहले महासागर से स्थलीय भाग की तरफ चल रही थी, अब क्या होगा, ये स्थल भाग से महासागरों की तरफ चलेंगी। तो इसमें आ, लौटते हुए मानसून से बारिश कम होती है, या हम कहें कि नहीं के बराबर, लगभग जो 10% बारिश की हमने चर्चा की थी लौटते हुए मानसून से या उत्तर पूर्वी मानसून से होती है, आ, लेकिन जो अधिकतम बारिश है वो दक्षिण पश्चिमी मानसून से हो जाती है, क्योंकि ये हवाएं जो हैं उत्तर पूर्वी मानसून, अब हवाओं की दिशा में परिवर्तन हो गया। अभी आप देख पा रहे होंगे मानचित्र में बहुत अच्छी तरह से कि अब हवाओं की दिशा जो है वो उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की तरफ हो गई। तो चूंकि ये हवाएं जो हैं वो स्थल भाग से आ रही हैं, तो इनमें नमी नहीं होगी, वाष्प या आर्द्रता नहीं होगी, जिसके कारण ये वर्षा नहीं करा पाती। अब इसमें थोड़ा सा हम चर्चा कर लेते हैं। जैसे ही अक्टूबर की शुरुआत होती है उत्तर भारत में जो है वो तापमान तेज़ी से गिरने लगता है, कम होने लगता है और नवंबर के स्टार्टिंग वीक में या उत्तरार्ध में ही देखेंगे, नवंबर के शुरुआती जो सप्ताह होते हैं वहाँ पर उत्तर पश्चिम भारत में जो निम्न दाब का केंद्र था, अब वो उच्च दाब का उच्च दाब के केंद्र में परिवर्तित हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर टेम्परेचर जो है वो क्या हो गया, कम हो गया और दाब की स्थिति अब उच्च होने लगती है। इसके साथ ही हम देखेंगे कि जो बंगाल की खाड़ी है उस क्षेत्र में अब निम्न दाब की स्थिति बन गई, तो हवाएँ जो हैं ये इस उच्च दाब से निम्न दाब की तरफ चलने लगती हैं। अब इसकी तिथियां भी मानसून के वापस होने की जो तिथियां हैं वो भी जैसे मानसून के आगमन की तिथि होती है वो अलग-अलग होती है, ठीक उसी प्रकार मानसून के वापसी की तिथि भी जो है वो अलग-अलग होती है। लेकिन इसके पहले आप जान लीजिए, जो अभी मैंने बात की थी कि लगभग 10% वर्षा जो है वो लौटते हुए मानसून से होती है या उत्तर पूर्वी मानसून से होती है। तो हम देखते हैं कि जैसे ही ये आपके पूर्वोत्तर राज्य हैं वहाँ से या पश्चिम बंगाल से जो हवाएँ वापस आती हैं या लौटती हैं या उनके दिशा में जो परिवर्तन हो रहा है, तो बीच में आपका बंगाल की खाड़ी का क्षेत्र आ जाता है, जहाँ से ये लौटता हुआ मानसून थोड़ी बहुत मात्रा में वाष्प ग्रहण कर लेता है और इस तमिलनाडु के जो तटीय क्षेत्र पड़ते हैं, कोरोमंडल तट वाला जो पहाड़ियाँ पहाड़ियों वाला जो क्षेत्र होता है, वहाँ पर उस तटीय क्षेत्र में ये जाकर वर्षा कर देती हैं। जो बंगाल की खाड़ी से वाष्प इन्होंने ग्रहण किया था वो इस तमिलनाडु के तटीय क्षेत्र में निकाल देती है। तो हम देखते हैं कि पूरे समूचे भारत में ग्रीष्मकाल में वर्षा होती है, लेकिन तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में या तमिलनाडु में हम कहें कि शीतकाल में वर्षा होती है, लौटते हुए मानसून से जो है वो वर्षा होती है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। ये अंतर क्या, लगभग 90% वर्षा जो है पूरे भारत में, समूचे भारत में हो जाती है। और मानसून की आ, किस मानसून से, दक्षिणी पश्चिमी मानसून से, लेकिन तमिलनाडु में दक्षिण पश्चिमी मानसून से वर्षा नहीं होती। यहाँ पर उत्तर पूर्वी मानसून या जिसे हम लौटता हुआ मानसून कहते हैं उससे वर्षा होती है। और कारण यही है कि ये लौटता हुआ मानसून वापसी में बंगाल की खाड़ी से वाष्प ग्रहण कर लेता है और इस वाष्प को ये तमिलनाडु के पहाड़ी क्षेत्रों में निकाल देता है। इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि इसमें जो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है, हमारे जो आइलैंड्स हैं, चाहे अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की जो हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर इसके आसपास चक्रवात की भी स्थिति जो है वो उत्पन्न हो जाती है। इसके कारण ये जो है वो और ज़्यादा हवाओं को उधर से खींचते हैं उस उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर। हमें पता है कि जो चक्रवात होते हैं वो एक निम्न दाब के गर्त या निम्न दाब के क्षेत्र होते हैं, जो अपने आसपास के हाई प्रेशर वाले जो क्षेत्र हैं, वहाँ से हवाओं को इस केंद्र की तरफ़ आकर्षित करते हैं। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में जो ये चक्रवात की स्थिति उत्पन्न होती है, ये धीरे-धीरे भारत के तटीय राज्यों की तरफ़ बढ़ती है, चाहे हम उड़ीसा है, तमिलनाडु है, इन तटीय राज्यों की तरफ़ बढ़ती है और कई बार ये बहुत विनाशकारी रूप ले लेती है और आगे बढ़ती ही हुई ये पश्चिम बंगाल की तरफ़ भी ये जो शाखाएँ हैं ये बढ़ जाती हैं और बहुत ज़्यादा अपना विनाशकारी प्रभाव जो है वो छोड़ती हैं। इसका अधिकतर प्रभाव हम देखेंगे तो इसके पूर्वी राज्य हैं, जहाँ पर आप कृष्णा, कावेरी है, गोदावरी नदियों के जो डेल्टाई क्षेत्र या इसके जो बेसिन क्षेत्र में सघन आबादी वाले भाग हैं, वहाँ पर ये चक्रवात जो हैं यहाँ से उत्पन्न होकर इन तटीय क्षेत्रों से ही टकराते हैं और कई बार इन्हीं तटीय क्षेत्रों में ही ये उत्पन्न होते हैं और पूरे तटीय राज्यों को अपने इस विनाशकारी प्रभाव से प्रभावित करते हैं। लेकिन अक्टूबर माह में हम देखेंगे कि अक्टूबर के महीने में देश के अधिकांश भागों में लगभग औसत तापमान जो है वो 25 डिग्री सेंटीग्रेड से 26 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होता है और जो भारत का उत्तरी या उत्तर पश्चिमी क्षेत्र है, जहां राजस्थान हो गया, गुजरात है, और इसके साथ ही साथ पूर्वी तटीय मैदान की भी जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर भी औसत तापमान 27 डिग्री सेल्सियस और कभी-कभी इससे अधिक हो जाता है। लेकिन जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और जो आंतरिक हिस्से हैं कर्नाटक के प्रायद्वीपीय पठार के जो आंतरिक हिस्से हैं, वहाँ पर जो तापमान है वो 25 डिग्री सेल्सियस से भी कम रहता है। अब हम भारत की चौथी ऋतु शीत ऋतु के बारे में बात करते हैं। शीत ऋतु मतलब हमें मालूम है ठंड का मौसम होता है और हमारे भारत में ये ठंड का मौसम जो है वो लगभग नवंबर दिसंबर से प्रारंभ होकर फरवरी के मध्य तक होता है। यहाँ पर तापमान में इस समय जो है बहुत गिरावट जो है वो दर्ज की जाती है। लेकिन इसमें भी हम देखेंगे कि उत्तर और दक्षिण भारत के टेम्परेचर में हमको बहुत अंतर देखने को मिलता है। जहाँ उत्तर भारत या उत्तर के जितने भी मैदानी इलाके हैं वहाँ पर हम देखेंगे तो तापमान में बहुत तेज़ी से गिरावट आ जाती है। लेकिन हम वहीं दक्षिणी भारत में देखेंगे तो यहाँ पर समूचे दक्षिणी भारत में समुद्र का एक समकारी प्रभाव होता है, सम जलवायु वाला होता है, इसलिए यहाँ पर तापमान में बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं आ पाती। हम यदि उत्तर में चले जाएं, पूरे जो हिमालयीन क्षेत्र के जो राज्य हैं या जो क्षेत्र वहाँ पर स्थित हैं, तो वहाँ पर तो हम देखेंगे कि ठंड के मौसम में तापमान जो है वो हिमांक से भी नीचे चला जाता है। लेकिन थोड़ा सा उसकी अपेक्षा जो है वो आपके पंजाब, हरियाणा या उत्तर प्रदेश में इससे थोड़ा अधिक तापमान होता है और उससे भी अधिक तापमान जो है वो आपके दक्षिणी भारत में होता है। तो इसी समय उत्तरी भारत जो है, जो पंजाब, हरियाणा या पश्चिमी उत्तर प्रदेश की हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पर रबी की फसल में आ, उस समय गेहूँ की फसल ली जाती है। लेकिन उसी समय पे दक्षिणी भारत में चूँकि समुद्र के समकारी प्रभाव के कारण तापमान अधिक होता है तो वहाँ पर चावल की जो फसल है लहलहाती है। तो गेहूँ के लिए हमें मालूम है कि तापमान कम कम वर्षा की आवश्यकता होती है, लेकिन चावल के लिए हमको टेम्परेचर भी अधिक चाहिए होता है और बारिश की भी अधिक मात्रा चाहिए होती है। इस समय पे हम देखेंगे कि पूरे समूचे उत्तरी भारत में कोहरे की भी जो स्थिति है वो बन जाती है और लगभग अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पास या तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में इसी समय पे चक्रवात भी उत्पन्न होते हैं और चक्रवा चक्रवाती वर्षा भी जो है वो इसी समय दर्ज की जाती है। बच्चों, ये हो गई ऋतुओं की बात और हमने पूरे मानसून के प्रोसेस को देखा, उसको प्रभावित करने वाले कारकों की हमने बात की। हाँ, आप अक्सर ये सुनते होंगे और समाचार पत्रों में पढ़ते भी होंगे एल नीनो कि इस वर्ष जो है वो एल नीनो की स्थिति बन रही है तो भारत का मानसून जो है वो कमज़ोर होगा, या इस समय एल नीनो की स्थिति नहीं है तो भारतीय मानसून के बहुत अच्छा होने के संकेत मिल रहे हैं, कुछ इस प्रकार की बात। तो आइए हम पढ़ लेते हैं कि ये एल नीनो क्या है, एल नीनो क्या है ये समझते हैं और इस एल नीनो का हमारे भारत की मानसून या हमारे भारत की जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता है, इस पर भी हम बात करेंगे। आप थोड़ा सा इस मानचित्र पर नज़र डालिए। इसमें हम आ, देख रहे हैं दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप का जो आपका पश्चिमी तट है वहां पर स्थित है पेरू। इस पेरू के तट पर सामान्य स्थिति पे यदि हम बात करें तो यहाँ पर एक ठंडी जलधारा जो है वो बहती है, जिसे हम आ, पेरू या हम्बोल्ट की धारा भी कहते हैं। हम अभी सामान्य स्थिति की बात कर रहे हैं, है ना। तो जब ये ठंडी जलधारा यहाँ पर बहती है और इसके साथ ही साथ आप विश्व के जितने भी महाद्वीप हैं उनके पश्चिमी छोर पर देखेंगे तो ठंडी जलधारा जो है वो प्रवाहित होती है और इस ठंडी जलधारा के बहने के कारण जितने भी अधिकतर जो मरुस्थल हैं वो आपके, चाहे हम अटाकामा डेजर्ट की बात करें या जितने भी जितने महाद्वीपों में अधिकतर जो मरुस्थल हैं उनकी यदि हम बात करें तो ये महाद्वीपों के पश्चिमी छोर पर ही स्थित हैं। और कारण यही है कि महाद्वीपों की इस पश्चिमी तटों पर ठंडी जलधारा जो है वो बहती है। ठंडी जलधारा बह रही है तो वहाँ पर कोई वेपरेशन नहीं होगा, कोई वेपरेशन नहीं होगा तो कोई क्लाउड फॉर्मेशन नहीं होगा और क्लाउड फॉर्मेशन नहीं होगा तो बारिश भी नहीं होगी।
अब एक सामान्य स्थिति जिस पर हम चर्चा कर रहे थे, तो देखते हैं कि यहाँ पर जो ठंडी जलधारा बह रही है तो टेम्परेचर कम है और प्रेशर जो है वो तापमान कम होने के कारण इस तट पर हाई प्रेशर की स्थिति बन रही है। लेकिन इसी को यदि हम इसके ठीक ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर यदि आप नज़र डालें तो हम देखेंगे कि ये जो पेरू या हम्बोल्ट की धारा है वो कहाँ से उत्पन्न हो रही है। बच्चों, इस पर थोड़ा सा आप ध्यान देंगे, यदि हम उत्तरी गोलार्ध में चले जाएं तो उत्तरी गोलार्ध की में सभी चूंकि स्थलखंडों की अधिकता है, इसलिए महाद्वीप जो है वो आपस में बहुत ज़्यादा जुड़े हुए नहीं हैं। लेकिन इसी को यदि आप दक्षिणी गोलार्ध में आ जाइए तो दक्षिणी गोलार्ध में स्थलखंडों के अभाव के कारण और विशेषकर उसके जो दक्षिणी छोर हैं उस पर हम देखेंगे कि पूरा उसका दक्षिणतम छोर जो है वो महासागरों का जुड़ा हुआ है। तीसरी में हम देखते हैं कि वहीं पर अंटार्कटिका महाद्वीप है और चूंकि वो पूरा ध्रुवीय क्षेत्र होता है इसीलिए पश्चिमी हवाओं के प्रभाव से या पछुआ हवाओं के प्रभाव से पूरे दक्षिणी गोलार्ध में जो हवाएं जो हैं वो अनवरत रूप से चलती रहती हैं। तो इसीलिए चूंकि ये पूरा क्षेत्र जो है वो एक ठंडा क्षेत्र होता है, शीतोष्ण और शीत कटिबंध का क्षेत्र होता है, इसलिए यहाँ पर जो जलधाराएं हैं वो भी क्या होंगी, जल ठंडा होगा और वहाँ पर जल में जो मूवमेंट होगा, जल में जो गति होगी वो भी ठंडे जल की गति होगी। तो हम देख रहे हैं कि पछुआ हवाओं का ये क्षेत्र होता है, इसलिए पछुआ हवाओं के प्रभाव से जो ठंडी जलधारा है वो निरंतर पश्चिम से पूर्व की तरफ प्रवाहित होती रहती है। तो यही पेरू या हम्बोल्ट की जो जलधारा है ये इसी पछुआ पवनों के प्रभाव से एक उठी हुई शाखा हम इसे कह सकते हैं। अब भूमध्य रेखा के आसपास, मतलब दक्षिणी अमेरिका का जो उत्तरी छोर है भूमध्य रेखा के बहुत पास है और यहाँ पर हम देख रहे हैं, आ, हमने इसके पहले भी चर्चा की कि ये व्यापारिक हवाओं का क्षेत्र होता है। तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि दक्षिण पूर्वी जो व्यापारिक हवाएं हैं ये चलती हैं और इन व्यापारिक हवाओं के प्रभाव से ये पेरू या हम्बोल्ट की जो ठंडी जलधारा है ये पूर्व से पश्चिम की तरफ प्रवाहित होती है। तो ये पूर्व पवनों के प्रभाव से ये पेरू या जो हम्बोल्ट की ठंडी जलधारा है ये पूर्व से पश्चिम की तरफ जो है वो स्थानांतरित हो जाती है और जैसे ही ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर पहुंचती है तो उत्तर पूर्वी तट पर पहुंचती है तो ये देखेंगे चूंकि यहाँ पर का जो तापमान है वो अधिक होता है, उसके कारण ये जलधाराएं भी जो हैं उस तापमान के प्रभाव से गर्म हो जाती हैं।
फिर ये गर्म उठी जलधारा इनमें एक आ, साइकिल चलता है, ये फिर से दक्षिण की तरफ नीचे जाती हैं और वहाँ से ये फिर ठंडी हो जाती हैं और पछुआ पवनों के प्रभाव से ये फिर से पेरू के तट पर या दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी तट पर हम्बोल्ट की ठंडी धारा जलधारा या पेरू की ठंडी जलधारा के नाम से ऊपर प्रवाहित होती रहती हैं। फिर से ऊपर उठी हुई ये जलधारा पश्चिम की तरफ मूव करती है, वहाँ गर्म होती है, गर्म जलधारा जो है वो आ, कुछ भाग इसका एक भाग जो है वो दक्षिण की तरफ मुड़ जाता है और चूंकि यहाँ पर का पूरा जल जो है वो हम कह रहे हैं गर्म हो जाने से और जलधारा का स्थानांतरण हो जाने से और ये जलधारा भी इस जगह के तापमान के प्रभाव से गर्म हो जाने के कारण हम देखेंगे कि यहाँ पर तापमान अधिक तो वेपोरेशन मतलब वाष्पीकरण होता है अच्छी मात्रा में और वाष्पीकरण होता है तो ऊपर जाकर ये क्लाउड फॉर्मेशन बादल बनते हैं, संघनन होता है और उसके बाद यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी तट पर या हम ये कहें कि पूरा इंडोनेशिया आइलैंड जो है यहाँ पर भरपूर मात्रा में वर्षा होती है। लेकिन हम वहीं जो पेरू का तट है या दक्षिणी अमेरिका का जो पश्चिमी तट है वहाँ पर हम देखेंगे ठंडी जलधारा बहने के कारण no evaporation, no cloud formation और ना कंडेंसेशन होता है और उसके कारण बारिश भी नहीं होती। तो ये दो जो है वो सामान्य परिस्थितियां होती हैं, तब की स्थिति होती है। और ये हम देखें कि भाई भारतीय जलवायु पर इसका प्रभाव कैसे होता है, तो अभी मैंने कहा ना कि दक्षिणी गोलार्ध में सभी महासागर जो हैं वो आपस में जुड़े हुए हैं, तो इसी पछुआ हवाओं के प्रभाव से ही ये ठंडी जलधाराएं जो हैं वो आगे की तरफ बढ़ती हैं और कुछ जो गर्म जलधारा जो है ये ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी तट पर जिसने तापमान बढ़ाया है ना, लो प्रेशर का सेंटर बना। और यहीं पर जो हम बात कर रहे थे अफ्रीका के मेडागास्कर के तट पर, वहाँ पर मस्करनी हाईलैंड है, वहाँ पर भी हाई प्रेशर का जो है वो एरिया बनता है। तो ये दोनों को क्या करती है, जो ठंडी हवाएं जाकर पुश करती हैं, नीचे ही नीचे, ऊपर नीचे ही नीचे ये प्रवाहित होती हैं और ये ठंडी जलधाराएं जो पूरा हाई प्रेशर का जो केंद्र बनता है, उच्च दाब का केंद्र है, उसको और ज़्यादा पुश करती हैं, धक्का देती हैं, जिसके कारण भारतीय मानसून जो है वो स्ट्रांग हो जाता है। लेकिन जब एल नीनो की स्थिति रहती है, एल नीनो की स्थिति जो है ये घटना हर साल घटित नहीं होती, ये लगभग हर चार से पाँच वर्ष के अंतराल पे ये घटना होती है और कारण तो बहुत एग्जैक्ट इसका पता नहीं लगाया जा सका है, लेकिन किसी भी कारण से देखते हैं कि जब पेरू के तट पर ठंडी जलधारा जो है वो उसकी जगह गर्म जलधारा बहती है, या फिर आ, किसी भी कारण से उस प्रशांत महासागर के इस तट का जो पूर्वी तट का जो तापमान है वो बढ़ जाता है, जिसके कारण ये पेरू की जो धारा है ठंडी जलधारा वो स्थानांतरित हो जाती है, या हम कहें कि दक्षिण पूर्वी विषुवत रेखीय जो जलधारा होता है उसका स्थानांतरण हो जाता है पेरू की धारा के स्थान पर। तो वहाँ पर ये शिफ्ट हो जाती है विषुवत रेखीय जलधारा। अब वहाँ पर पेरू की जो ठंडी जलधारा बहती थी उसकी जगह अब गर्म जलधारा का जो है वो प्रवाह हो रहा है, या हम कहें कि ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट से दाब की स्थिति जो है वो बदल गई, क्योंकि दक्षिणी अमेरिका के तट पर पहले जो ठंडा था, तापमान कम था, तो दाब की स्थिति उच्च थी, जिससे धाराएँ जो हैं वो पश्चिम से पूर्व की तरफ हो रही थी प्रवाहित। लेकिन अब इसके ठीक अपोजिट जो है कंडीशन बन रही है। अब वहाँ पर तापमान जो है वो पूर्वी प्रशांत महासागर का जो तापमान है वो किसी भी कारण से बढ़ जाता है, जिसके कारण दक्षिणी अमेरिका के तट पर हम देखते हैं कि तापमान अधिक हो गया और तापमान अधिक होने से लो प्रेशर की स्थिति जो है वो बन जाती है। और ठीक इसके विपरीत हम देखेंगे कि ऑस्ट्रेलिया का जो उत्तर पूर्वी तट है वहाँ पर उसकी अपेक्षा यहाँ पर जो है वो समुद्र के जल का तापमान थोड़ा सा हाँ कम हो जाता है, जिसके कारण यहाँ पर दाब की स्थिति जो है वो उच्च बन जाती है। अब ये जो धाराएँ हैं वो शिफ्ट हो जाती हैं, जो पहले पूर्वी प्रशांत महासागर से पश्चिम की तरफ प्रवाहित हो रही थी या पश्चिमी प्रशांत महासागर से पूर्व की तरफ जो है वो स्थानांतरित हो जाती हैं। अब जो स्थिति उत्तरी ऑस्ट्रेलिया के तट पर थी, यही स्थिति आपके दक्षिणी अमेरिका या पेरू के तट पर हो जाती है। यहाँ पर तापमान अधिक हो जाता है और तापमान अधिक होने से महासागरीय क्षेत्र है, वाष्पीकरण होता है। वाष्पीकरण होने के बाद ये वाष्प जो है वो ऊपर जाते हैं, बादल बनाते हैं, संघनन होता है और पेरू के तट पर जो है वो बहुत ज़्यादा बारिश होती है। लेकिन ठीक इसके विपरीत हम देखते हैं कि जो ऑस्ट्रेलिया का उत्तर पूर्वी तट था, यहाँ पर अब कम जो है वो तापमान जो है वो अपेक्षाकृत कम हो जाता है, तो प्रेशर की स्थिति अधिक हो जाती है और ये पूरे क्षेत्र में इंडोनेशिया या हम उत्तरी पूर्वी ऑस्ट्रेलिया के तट पर देखें तो भयंकर सूखे की स्थिति का सामना करना पड़ता है। और इंडोनेशिया के बहुत सारे जो द्वीप समूह हैं वहाँ पर आप इन दिनों पे ये समाचार सुनेंगे भी और देखेंगे कि वहाँ के जंगलों में आग लगने की भी स्थिति बन जाती है, इतना भयंकर सूखा जो है वो पड़ता है। तो ठीक इस बदली हुई स्थिति का भी प्रभाव हमको देखने को मिलेगा, जो हाई प्रेशर हिंद प्रशांत महासागर से ही अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर की तरफ बढ़ी थी और भारत के मानसून को इसने पुश किया था। अब इसके ठीक विपरीत जो है, अब यहाँ पर चूंकि लो प्रेशर का सेंटर बन गया है तो वो हाई प्रेशर की तरफ कहाँ से मूव करेगी, या भारत की जो मानसूनी हवाएं हैं उसको वो कहाँ से पुश कर पाएंगी, क्योंकि यहाँ पर तो लो प्रेशर की स्थिति बन गई। तो अब जो जलधाराएं हैं या हवाएं हैं उनकी स्थिति अब हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ मूव कर जाती है। तो हम देखते हैं कि जिस साल एल नीनो की घटना होती है, हमारा भारतीय मानसून जो है उच्च दाब के केंद्र के कमजोर स्थिति के कारण कमजोर पड़ जाता है और वहाँ पर बारिश की मात्रा जो है वो बहुत कम हो जाती है। कई बार तो सूखे की स्थिति बनती है, लेकिन जिस साल एल नीनो नहीं रहता है, इन सामान्य परिस्थिति में हम देखेंगे कि उच्च दाब का जो केंद्र है वो पुश किया जाता है और उसके द्वारा ये भारतीय मानसून को भी ऊपर की तरफ पुश करता है और हमारा भारतीय मानसून जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है। चूँकि ये एल नीनो की घटना जो है वो 25 दिसंबर के आसपास घटित होती है और एल नीनो का जो अर्थ होता है वो स्पेनिश में छोटा शिशु होता है और इसी समय प्रभु यीशु का भी जन्म होता है, तो इसी के नाम पर इस घटना को, ये जो घटना मतलब प्रशांत महासागर के तापमान के बढ़ने की जो ये घटना होती है, इसी आधार पर इसे एल नीनो का नाम दिया गया है। तो बच्चों, अभी हमने देखा कि एल नीनो क्या होता है और इसका भारत की, भारत के मानसून या जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता है। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी, जब हम बार-बार जलवायु की बात कर रहे हैं, मौसम की बात कर रहे हैं, तो जलवायु परिवर्तन की जो ये वर्तमान चिंतनीय विषय है या चिंतनीय जो घटना है, इस पर हम थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। जलवायु परिवर्तन अभी हमें देखने को मिल रहा है, मतलब आप महसूस करते होंगे कि जो ठंड का मौसम आता है तो हमें कई ठंड के मौसम कई साल तो ऐसे निकल जाते हैं जब हमको स्वेटर भी निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, मतलब ठंड बहुत कम पड़ रही है। और गर्मी जो है वो आपके लगभग फरवरी से शुरू होकर जून और जुलाई तक भी, क्योंकि मानसून आने में देरी होती है और ये गर्मी का मौसम जो है हमें बहुत अधिक गर्मी का अनुभव कराती है। हम देखते हैं कि मौसम जो है वो भी शिफ्ट हो रहा है, वेदर शिफ्ट हो रहा है और इसका जो परिणाम है ये लगातार जो हमने औद्योगिकरण या नगरीकरण किया है, इन सबसे जो निकलने वाली गैसें हैं, चाहे हम सी ओ टू की बात करें, हम मीथेन की बात करें, ये सब जो गैसें हैं उनका ये प्रभाव आपके वायुमंडल में पड़ रहा है और वायुमंडल का जो तापमान है उसमें लगातार वृद्धि जो है वो दर्ज की जा रही है। और इसके कारण हम देख रहे हैं कि हमारे समुद्र के जो जल स्तर हैं उनमें वृद्धि हो रही है, उनमें परिवर्तन देखने को मिल रहा है। ग्लेशियर्स जो हैं वो पिघल रहे हैं, हिमनद जो हैं वो हमारे लगातार छोटे होते जा रहे हैं। और इसके साथ ही साथ जो मनुष्य है इनके स्वास्थ्य पर इसका बुरा प्रभाव तो पड़ ही रहा है, क्योंकि वेदर भी जो है वो लगातार शिफ्ट होता जा रहा है। और इसके साथ चूँकि हमारा भारत देश जो है वो एक कृषि प्रधान देश है, तो मानसून में देरी और इसकी जो अनिश्चितता है इसके कारण कृषक पर भी, उसके जीवन पर भी जो है वो बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। कभी कम बारिश की वजह से सूखा पड़ जाता है, उसकी फसलें जो हैं उत्पादन नहीं हो पाता, जिससे वो बहुत ज़्यादा घाटे में चला जाता है और उसके सामने एक स्थिति बन जाती है कि वो अपना जीवन यापन कैसे करे। और कई बार तो देखते हैं कि बहुत ज़्यादा बारिश की वजह से बाढ़ की स्थिति बन जाती है और बाढ़ की स्थिति कारण भी जो हम देखेंगे कि पूरी फसलें जो हैं वो खड़ी फसलें भी बर्बाद हो जाती हैं। तो ये सब जो ये सारी चीज़ें जो है वो हम देख रहे हैं, वेदर का शिफ्ट होना या जलवायु में परिवर्तन का जो प्रमुख कारण एक ग्लोबल वार्मिंग और इसकी वजह से ये सारे जो परिणाम हैं ये हमको देखने को मिल रहे हैं। तो बच्चों, इसके लिए हमें बहुत सतर्क होने की आवश्यकता है और सोचने वाली बात यह है कि हमारे भारत की जो स्थलाकृति है, जो हमारे भारत की जलवायु को एक अलग पहचान देती है, इस सब चीज़ को देखते हुए हम जो अपने स्तर पर जो हम अपनी जलवायु को प्रभावित ना कर पाएँ, उस पर एक निगेटिव इफेक्ट ना डालें, ऐसी कोशिश हमें करनी चाहिए। बच्चों, आपकी परीक्षा में कुछ विकल्प ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कुछ लघु उत्तरीय प्रश्न, कुछ एक वाक्य में उत्तर दीजिए और कुछ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो आइए आपके इस चैप्टर से हम देखते हैं कि इन सभी प्रकार के प्रश्नों में किस प्रकार के जो प्रश्न हैं या कौन-कौन से प्रश्न जो है पूछे जाने की संभावना बनती है। तो सबसे पहले हम जो ऑब्जेक्टिव टाइप के कुछ क्वेश्चंस हैं जिनके पूछे जाने की संभावना है उस पर हम आज चर्चा कर लेते हैं। तो आपके सामने ये कुछ प्रश्न नज़र आ रहे होंगे। एक प्रश्न पूछा गया है और उसके चार विकल्प दिए गए हैं, उसमें आपको सही उत्तर का चयन करना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं पहला प्रश्न, पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भारत की जलवायु को प्रभावित नहीं करता है या जलवायु को प्रभावित नहीं करता है? तो इसमें चार विकल्प दिए गए हैं। पहला है अक्षांश, दूसरा जलवायु वेत्ता, तीसरा समुद्र से दूरी और चौथा है वायु दाब। तो आप भी एक बार ये विचार कीजिए कि इन चारों विकल्पों में से कौन सा विकल्प जो है वो हमारा सही उत्तर होगा। प्रश्न पूछा गया है कि कौन सा विकल्प जो है वो जलवायु को प्रभावित नहीं करता है। आपको ध्यान में रखना होगा, नहीं करता है, करता है नहीं, नहीं करता है। तो हमने जब चैप्टर को पूरे विस्तार से चर्चा की थी तब हमने देखा था अक्षांश, अक्षांश तो बहुत अच्छी तरह से प्रभावित करता है जलवायु को, क्योंकि जब भी हम पूरे गोलार्ध में या पृथ्वी में उत्तरी अक्षांश या दक्षिणी अक्षांश, या मैं ये कहूँ कि निम्न अक्षांश से जैसे जैसे हम उच्च अक्षांशों की तरफ उत्तरी गोलार्ध में भी और दक्षिणी गोलार्ध में भी ऊपर की तरफ जाते हैं उच्च अक्षांशों की तरफ, तो सूर्य की किरणें जो हैं वो क्रमशः तिरछी होती जाती हैं। तो जहाँ पर सूर्य का प्रकाश अधिक पड़ेगा वहाँ पर तापमान अधिक होगा या सीधी किरणों से तापमान जो है तापमान में वृद्धि होगी, और तिरछे तिरछी किरणें जो हैं जहाँ पर तिरछी किरणें पड़ेंगी वहाँ पर कम तापमान होगा। तो नेचुरली है कि अक्षांश जो है वो जलवायु को प्रभावित करता है, और हम पिछली कक्षाओं में भी चर्चा कर चुके हैं कि इन अक्षांशों के आधार पर ही पृथ्वी को जो है वो अलग-अलग जलवायु कटिबंधों में बांटा गया है। अब एक और जो विकल्प इसमें दिया गया है समुद्र से दूरी, तो नेचुरली है समुद्र से दूरी भी जो है वो जलवायु को प्रभावित करती है। इसकी भी हमने चर्चा की है कि समुद्र के तट पर स्थित जो स्थान होते हैं वहाँ पर सम जलवायु का क्षेत्र होता है, ना बहुत अधिक गर्मी और ना बहुत अधिक ठंडी। लेकिन जहाँ पर महाद्वीपीय जलवायु होती है, मतलब कि जैसे जैसे हम समुद्र से दूर जाते जाएंगे तो वहाँ पर महाद्वीपीय जलवायु का प्रभाव होता है, क्योंकि समुद्र या जो जल जलीय हिस्से होते हैं वो देर से गर्म होते हैं और देर से ठंडे होते हैं, इसलिए वहाँ पर सम जलवायु होती है। लेकिन जैसे जैसे हम स्थल भाग की तरफ बढ़ते जाते हैं तो हम वहाँ पर देखते हैं कि तापमान में बहुत अंतर आ जाता है, चाहे वो दैनिक तापमान हो, मासिक तापमान की बात करें या फिर वार्षिक तापांतर की। और नेक्स्ट है आपका वायु दाब। तो वायु दाब तो पवन संचार के लिए एक हम कह सकते हैं अनिवार्य जो है घटक है, मतलब वायु दाब में जो भिन्नता होती है वो पवन के संचार के लिए, पवन के चलने के लिए उत्तरदायी होती है। हवाएँ जो हैं वो हमेशा उच्च दाब से निम्न दाब की ओर चलती हैं, ये भी हम पढ़ चुके हैं। तो वायु दाब भी एक जलवायु को प्रभावित करने वाला महत्वपूर्ण घटक है। अब एक जो है आपका यहाँ पर जो प्रभावित नहीं करता है, जलवायु को जो प्रभावित नहीं करता, उसमें से आपका एक ही फैक्टर बचता है जो दिया है जलवायु वेत्ता। भाई जलवायु वेत्ता कैसे जलवायु को प्रभावित करेगा? वो तो आ, किसी भी स्थान पे मिलने वाली जो जलवायु है या उस जलवायु को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से घटक हो सकते हैं, इन सब का वो अध्ययन करता है, ना कि जलवायु को प्रभावित करता है। तो आपका सही विकल्प क्या होगा? जलवायु वेत्ता। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में किस माह में सर्वाधिक तापमान दर्ज किया जाता है? तो इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं आपके सामने, जनवरी, मार्च, मई और नवंबर। प्रश्न पर आपको ध्यान देना होगा, छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक तापमान, सर्वाधिक सबसे अधिक तापमान किस महीने में दर्ज किया जाता है? तो इस पर भी आप स्वयं ही विचार कीजिए, आपको सबसे अधिक गर्मी किस महीने में लगती है, है ना? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? मई। मई में यहाँ पर सर्वाधिक तापमान जो है वो दर्ज किया जाता है। इसी महीने में आ, हम देखेंगे कि बहुत तेज गर्म हवाएँ चलती हैं, तापमान अपनी चरम पर होता है। और जो अन्य ऑप्शन है देखते हैं हम, जैसे जनवरी है और नवंबर है, तो जनवरी और नवंबर तो जो है वो हमारे यहाँ लगभग ठंड का मौसम होता है। जनवरी में बहुत अधिक तापमान नीचे चला जाता है दिसंबर और जनवरी माह में, और नवंबर जो है वो हम कह सकते हैं कि ठंड की शुरुआत, हल्की ठंड लगनी हमको शुरू हो जाती है। और मार्च की हम बात करें तो ये गर्मी की शुरुआत का मौसम होता है, लेकिन तापमान अपनी चरम पर मई में होता है। तो मई जो है वो सही विकल्प है। इसके बाद हम देखते हैं भारत में मानसून का आगमन किस माह में होता है, है ना? तो इस पर भी हमने चर्चा कर चुकी है चैप्टर को पढ़ने के दौरान। और यहाँ पर ऑप्शन जो है वो आपके पास दिए हुए हैं, जून, दिसंबर, अगस्त और इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प क्या होगा आपका? भारत में मानसून का आगमन हम देखते हैं कि जून के प्रथम सप्ताह में होता है, तो जून जो है वो आ, हमारा सही उत्तर होगा। फिर अगला क्वेश्चन है, सामान्यतः ऊंचाई के साथ तापमान तापमान में क्या परिवर्तन होते हैं? तो क्या तापमान बढ़ता है, घटता है या अपरिवर्तित रहता है और इनमें से कोई नहीं, मतलब इनमें से कोई परिवर्तन जो है वो तापमान में नहीं होता।
तो इसकी भी चर्चा हमने की है। जैसे जैसे हम ऊंचाई के अनुसार ऊपर की तरफ जाते हैं, ऊंचाई में जाते हैं, तो हम देखते हैं कि तापमान में कमी आती है। मतलब हम एक किलोमीटर पे चले जाएं तो छः दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस की दर से तापमान जो है वो कम हो जाता है। तो यहाँ पर हमारा सही उत्तर जो है वो होगा तापमान में परिवर्तन किस प्रकार का होता है, घटता है। नंबर बी जो है वो आपका सही उत्तर होगा। फिर हम देखते हैं नेक्स्ट है, संसार का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो इसमें दिया गया है ब्राजील, इंडोनेशिया, केन्या और भारत। तो बच्चों इसका भी उत्तर आपको पता होना चाहिए। सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान जो है वो हमारे भारत देश में स्थित है। जो हमारे पूर्वोत्तर राज्य हैं उसमें जो हमारा राज्य है मेघालय, और मेघालय में जो गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियाँ हैं, ये तीनों ही जो हैं वो बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसूनी हवाओं को रोककर भरपूर वर्षा जो है वो पूरे पूर्वोत्तर राज्य में कराती हैं। और उसमें भी सबसे अधिक जो वर्षा होती है वो हमारे खासी पहाड़ी में स्थित ये जो मौसिनराम नाम का स्थान है, वहीं पर सर्वाधिक वर्षा जो है वो दर्ज की जाती है। तो आपका सही उत्तर क्या होगा? डी, भारत। अब आपका अगला प्रश्न है, ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी मैदान में बहने वाली जो गर्म हवाएं होती हैं उन्हें किस नाम से पुकारा जाता है? तो ऑप्शन दिए हुए हैं आपके सामने, काल बैसाखी, व्यापारिक पवनें, लू या इनमें से कोई नहीं। तो हमें पता है पहला जो ऑप्शन दिया हुआ है काल बैसाखी। तो काल बैसाखी तो आपको पता है ये पश्चिम बंगाल में आ, मानस प्री मानसून जो बारिश होती है, मतलब बारिश के पहले जो तेज वर्षा होती है, चूँकि ये वैशाख के महीने में आती है और बहुत ही अंधड़ तूफान के साथ ये हवा आती है, इसलिए यहाँ पर इसका नाम काल बैसाखी है। अब जो व्यापारिक पवनें दी हुई हैं ये भी हमें पता है कि ये एक प्रकार की ग्रही पवनें हैं। तीन ग्रही हवाएं या स्थायी हवाएं हमने पढ़ी थी, हाँ, व्यापारिक पवनें, पछुआ पवनें और ध्रुवीय पवनें। तो ये व्यापारिक पवनें हैं। तो अब आपका ऑप्शन जो है वो बच जाता है लू, और हमें मालूम है लू एक स्थानीय हवा का नाम है और वो हमारे भारत के उत्तर के विशाल मैदान में चलने वाली बहुत ही गर्म हवा है, जिसे हम लू के नाम से जानते हैं। तो लू जो है वो हमारा सही उत्तर होगा।
फिर नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कारण भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा के लिए उत्तरदायी है? तो इस पर हम चर्चा कर लेते हैं। ऑप्शन दिए हुए हैं, चक्रवाती अवदाब, पश्चिमी विक्षोभ, दक्षिण पश्चिम मानसून और लौटता हुआ मानसून। तो इन सभी ऑप्शन पर हम देख लेते हैं, जैसे चक्रवाती अवदाब है तो चक्रवाती अवदाब या चक्रवाती वर्षा जो है वो हम देखते हैं जो निम्न दाब के क्षेत्र बनते हैं बंगाल की खाड़ी में, उसके कारण अधिकतर वर्षा जो है वो तटीय क्षेत्रों में होती है या तटीय राज्यों में होती है। तो ये ऑप्शन तो नहीं है। उसके बाद हम देखते हैं दक्षिण पश्चिम मानसून। तो दक्षिण पश्चिम मानसून से तो आ, पूरे भारत के लगभग सभी हिस्सों में जो है वो वर्षा होती है। फिर लौटता हुआ मानसून, तो इस पर भी हमने चर्चा की थी कि लौटते हुए मानसून से या रिटर्निंग मानसून से जब मानसून वापस जाता है या हम कहें कि हवाओं की दिशा विपरीत होती है, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व से होती है, तो इस लौटते ये लौटता हुआ जो मानसून है जब वो पूर्वोत्तर राज्यों से वापस जाता है तो जो बंगाल की खाड़ी बीच में पड़ती है उससे वो कुछ मात्रा में वाष्प या नमी ग्रहण कर लेता है और तमिलनाडु के तटीय हिस्से में वर्षा करता है। तो लौटते हुए मानसून से यदि आपको एक क्वेश्चन और बनता है कि लौटते हुए मानसून से भारत के किस हिस्से में वर्षा होती है, तो आपका उत्तर होगा तमिलनाडु। अब एक ऑप्शन बचता है आपका पश्चिमी विक्षोभ। तो इस पर भी हमने चर्चा की थी कि जो भूमध्य सागर है वहाँ से जो हवाएं आगे की तरफ बढ़ती हैं एशिया की तरफ, तो चूंकि वो कैस्पियन सागर या भूमध्य सागर ये सबसे पर्याप्त मात्रा में वाष्प ग्रहण करती हुई आगे बढ़ती हैं और जब ये आगे बढ़ती हैं तो यही हवाएं जो हैं वो उत्तर भारत में जब प्रवेश करती हैं तो वहाँ के जितने पर्वतीय राज्य हैं या उत्तर के जो राज्य हैं जैसे पश्चिमी उत्तर प्रदेश हो गया, पंजाब है, हरियाणा है, यहाँ पर इन पश्चिमी विक्षोभ के द्वारा वर्षा होती है। तो आपका सही उत्तर होगा पश्चिमी विक्षोभ। अब नेक्स्ट है आपका, किस नियम के अनुसार हवाएं जो हैं वो उत्तरी गोलार्ध में अपने दाएं और दक्षिणी गोलार्ध में अपने बाईं दिशा में मुड़ जाती हैं? तो ऑप्शन दिए हुए हैं आपके सामने, फेरल, फेरल का नियम, कोरियालिस बल, इनमें से कोई नहीं या ये दोनों।
तो आपका उत्तर क्या होगा? ये दोनों ही। हमने इस पर चर्चा की थी कि कोरियालिस बल के द्वारा जो है वो हवाएँ विक्षेपित हो जाती हैं और उत्तरी गोलार्ध में ये अपने दाएँ और दक्षिणी गोलार्ध में अपने बाएँ मुड़ जाती हैं और ऐसा होता है पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण। और फेरेल्स लॉ इसी नियम को जब हवाएँ जो हैं उत्तरी गोलार्ध में अपने दाएँ और दक्षिणी गोलार्ध में अपने बाएँ मुड़ जाती हैं, इस नियम की आ, का जो पता है वो फेरेल महोदय ने लगाया, इसलिए इसे फेरेल्स लॉ भी कहते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों ही जो हैं वो हवाओं के उत्तरी गोलार्ध में अपने दाएँ और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी बाएँ दिशा में मुड़ने के लिए उत्तरदायी हैं। अब नेक्स्ट है आपका, भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापमान दर्ज किया जाता है? तो ऑप्शन दिए हुए हैं आपके सामने, थार का मरुस्थल, तटीय मैदान, हिमालय का पर्वतीय क्षेत्र या इनमें से कोई नहीं। तो आपका उत्तर क्या होगा? थार का मरुस्थल। हमें पता है कि यहाँ पर महाद्वीपीय जलवायु मिलती है, महाद्वीपीय जलवायु और साथ ही पूरा मरुस्थलीय क्षेत्र है, रेत ही रेत है सब तरफ। तो जब दिन में सूर्य का प्रकाश पड़ता है तो ये बहुत जल्दी गर्म हो जाता है और रात में उतनी ही जल्दी जो है वो परावर्तन के कारण इसका तापमान कम हो जाता है। तो यदि हम पूरे क्षेत्र में देखेंगे तो सर्वाधिक दैनिक तापमान जो है वो आपके थार के मरुस्थल में पाया जाता है। अब जैसे तटीय क्षेत्र है तो तटीय क्षेत्र में तो हमने पढ़ा है कि यहाँ पर समजलवायु वाला क्षेत्र होता है और पर्वतीय क्षेत्र में तो ऊंचाई के कारण ऐसे ही तापमान कम मिलता है। तो सही उत्तर है आपका थार का मरुस्थल। फिर अगला क्वेश्चन है, भारत के मालाबार तट में मानसून की किस शाखा के द्वारा वर्षा होती है? तो मानसून की किस शाखा के द्वारा वर्षा होती है? ऑप्शन दिए हुए हैं, दक्षिण पश्चिम मानसून, उत्तर पूर्वी मानसून, चक्रवाती अवदाब और इनमें से कोई नहीं। तो मालाबार तट जो है वो हमें पता है भारत के केरल में पड़ता है, केरल का तटीय क्षेत्र है जिसे हम मालाबार तट कहते हैं। और हमें ये भी मालूम है कि भारत में जब मानसून का आगमन होता है तो वो सबसे पहले केरल राज्य में प्रवेश करता है। तो नेचुरली है कि दक्षिण पश्चिम मानसून से पूरे हमारे भारत में वर्षा होती है और मानसून का प्रथम आगमन जो है वो केरल राज्य में होता है। तो मालाबार तट में कहाँ मानसून के किस शाखा के द्वारा वर्षा होगी? तो दक्षिण पश्चिम मानसून के द्वारा। और जब हम उत्तर पूर्वी मानसून के द्वारा वर्षा की बात करें तो हमने थोड़ी देर पहले ही चर्चा की थी कि तमिलनाडु राज्य या उसका जो तटीय और पर्वतीय क्षेत्र है वहीं पर लौटते हुए मानसून के द्वारा पूरे भारत में वर्षा होती है।
और चक्रवाती अवदाब तो जितने तटीय क्षेत्र हैं, बंगाल की खाड़ी में जो उठने वाला चक्रवात है उसके द्वारा पूरे चक्रवाती पूरे तटीय क्षेत्र में वर्षा होती है, चाहे वो चेन्नई हो, विशाखापट्टनम हो, उड़ीसा का तटीय क्षेत्र हो या पश्चिम बंगाल का, यहाँ पर ये वर्षा कराती है। तो बच्चों ये हो गए आपके कुछ आ, उस चैप्टर से जो बहुविकल्पीय या एमसीक्यूएस टाइप या ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न जो हैं वो पूछे जा सकते हैं और उसमें से आपको आ, चार ऑप्शन दिए होंगे, इसमें आपको एक सही उत्तर का जो है वो चयन करना है। तो आपको अपने अध्याय को अंदर पूरा डीपली जाके पढ़ना है और उसमें खुद से आपको ये तो कुछ संभावनाएं मैंने बताई, इसके अलावा और भी कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आपको चैप्टर को बहुत अच्छी तरह से अध्ययन करना है, समझना है और खुद से आपको इस तरह के जो कुछ जो छोटे प्रश्न के रूप में पूछे जा सकते हैं वो प्रश्न जो है वो आपको उस चैप्टर से निकालने हैं। अब ये जो आपका चैप्टर है एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इस पे आपको ध्यान रखना होगा। आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि आ, मानसून क्या है, आ, छोटे हम कह सकते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न के रूप में आपसे पूछा जा सकता है कि मानसून क्या है, कहाँ से आया, या एल नीनो क्या है, है ना। वर्षा ऋतु में वायु दाब या पवन संचार की स्थिति को पूछा जा सकता है। और बड़े प्रश्नों के रूप में आपको तैयार करना है। यदि आपको पूरी मानसून की घटना, मानसून क्या है, ये कैसे होता है, तो आपको जो हमने ये पाँच से छः जो उसके प्रोसेस बताए थे उसको आपको बहुत अच्छी तरह से तैयार करना है। और साथ ही साथ ग्रीष्मकालीन मानसून में दक्षिण पश्चिमी मानसून के अंतर्गत होने वाली वर्षा और उत्तर पूर्वी मानसून को भी आपको बहुत अच्छी तरह से समझाना है। हाँ, इसमें आपको मानचित्र का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है और ये कोशिश करनी है कि आपका कोई भी उत्तर जो है वो आपके बिना मानचित्र के रिप्रेजेंट ना होने पाए।